हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mahee Creation Fashion world पे। आई होप फ्रेंड्स आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे पास साड़ी का कपड़ा बचा था और आज हम इसका यूज करके बहुत ही यूजफुल सी चीज़ बना के रेडी करेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए, इस पे ये इस प्रकार की डिज़ाइन है, तो इनको मैं कटिंग कर लूँगी और इनसे हम बहुत ही अच्छी सी चीज़ बना के रेडी करेंगे फ्रेंड्स। इस प्रकार यदि आपके पास कोई दुपट्टा है, कोई साड़ी है, आउट फैशन साड़ी, तो आप उसका यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस प्रकार से मैंने कटिंग कर ली है। और यदि आपके पास इस प्रकार का कोई कपड़ा नहीं है तो आपके पास जो कपड़ा हो आप उस पर इस प्रकार की कटिंग कर लीजिएगा और आप उससे भी बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। या आपके पास छोटे छोटे टुकड़े हों तो आप उनका भी इस प्रकार से यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमको कपड़ों की कटिंग कर लेना है। और इस प्रकार से छोटे-छोटे जो कपड़े होते हैं, जो बेकार कपड़े होते हैं हमारे पास, उनका भी यूज हो जाता है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स कि ये देखिए, मैंने यहाँ पे फोर इंच पे हमको पट्टियाँ कट करके रख लेनी है। ऐसे मैंने कपड़े को डबल फोल्ड करके रखा है और फिर हम ये देखिए ऐसे पट्टियाँ कट कर लेंगे। आप बहुत आसान तरीके से बेकार कपड़ों से बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इस प्रकार से पट्टियों को कट कर लेना है। अब इन पट्टियों को जोड़ लेंगे हम और इन पे बारीक बारीक चुन्नट दे के हमें फ्रिल बना के रेडी कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे कपड़े को हमें डबल फोल्ड करना है और सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे हम। और ये देखिए, आप बहुत आसान तरीके से इस प्रकार से डिज़ाइन बना के रेडी कर सकते हैं। बस हमको बारीक बारीक कपड़ों को फोल्ड करना है और हमारी बहुत ही प्यारी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये फ्रिल बना के रेडी कर ली है। इसी प्रकार से आप लोग भी इन फ्रिल को बना के रेडी कर लीजिएगा। तो ये देखिए, ये लंबी पट्टी से हमने ये फ्रिल बना के रेडी कर ली है और बहुत ही सुंदर सा ये फ्रिल हमारी रेडी हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो चलिए अब इन कपड़ों को, जो छोटे-छोटे कपड़े थे ना, इनको हम ज्वाइंट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से हम कपड़ों को रख के जोड़ लेंगे और बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स। आप इसी प्रकार से छोटे-छोटे कपड़ों का यूज करके बहुत ही अच्छी-अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसी प्रकार से हमको इनको भी ज्वाइंट कर लेना है।
तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हमारे पास ये दो पीस रेडी हो गए हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, अब हमको कोई भी दूसरे कलर की पट्टी को यूज करना है। दो ढाई इंच पे आप ऐसी पट्टियों को कट कर लीजिएगा और मैं किस प्रकार से इनको ज्वाइन कर रही हूँ फ्रेंड्स आप देखिएगा। और बहुत ही अच्छी सी डिज़ाइन हमारी बन के रेडी होगी। तो ये देखिए चारों तरफ से हमको पट्टियों को जोड़ के रेडी कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसी प्रकार से हमको चारों तरफ से इन पट्टियों को जोड़ के रेडी कर लेना है। और बहुत ही आसान तरीके से आपके पास जो भी बेकार कपड़े हैं जिनका आप यूज नहीं करते हैं उनका यूज करके आप बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए इसी प्रकार से मैं चारों तरफ से ये दूसरे कलर की जो पट्टियां हैं उनको जोड़ के ऐसे रेडी कर लेंगे हम। और कितना अच्छा लुक आ रहा है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा हमारा ये pillow का कवर बन के रेडी होगा और जो बेकार कपड़े थे उनका भी यूज हो जाएगा। तो ये देखिए ये हमारा एक पार्ट बन के रेडी हो गया है। अब इसी प्रकार से हमको दूसरा पार्ट भी बना के रेडी कर लेना है। तो ये देखिए, चलिए मैंने ये देखिए दोनों पार्ट बना के रेडी कर लिए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना उसे कट कर देंगे और जिस साइज पे हमको pillow बना के रेडी करना है उस साइज पे हम इस कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैंने कट कर दिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमने डिज़ाइन बना के रेडी करी थी उसको हम इस प्रकार से रखेंगे अंदर की तरफ करके और इस पे हम सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे, जिससे कि हमारे pillow का लुक और भी अच्छा आने लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मैं सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि किस प्रकार से ये बन के रेडी हुआ है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ हमने लगा के कंप्लीट कर लिया है और दूसरी तरफ भी हम इसी प्रकार से लगा के कंप्लीट कर देंगे और चारों तरफ से सिलाई लगा के इसको रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए अब दूसरी तरफ भी हमको जो हमने डिज़ाइन बनाई थी ना उसको भी हम लगा के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रकार से मैंने ये डिज़ाइन को रखा है ना उसी प्रकार से आप लोग इसको रख के सिलाई लगाइएगा। बहुत ही अच्छा सा pillow कवर आपका बन के रेडी हो जाएगा।
और मैंने देखिए फ्रेंड्स purane kapdo ka use किया है, जो हमारी आउट फैशन साड़ी थी, मैंने उसका यूज करके कितना सुंदर सा pillow का कवर बना के रेडी किया है। इस प्रकार से आप भी, आपके पास कोई purani saree है, कोई पुराना कपड़ा है, दुपट्टा है, तो उसका यूज करके आप बहुत ही अच्छा सा pillow कवर रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसको हम पलट लेंगे और ये हमारा pillow बन के रेडी हो गया है। अब आपके पास जो भी कतरन हो फ्रेंड्स तो आप उसका यूज कर लीजिएगा, या आपके पास कोई कतरन नहीं है तो आप कोई भी जो कपड़े हैं उनको बारीक बारीक कट करके इस pillow कवर के अंदर भर दीजिएगा और फिर इस प्रकार से फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे और हमारा pillow का कवर बन के रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। और कितना अच्छा सा और प्यारा सा हमारा pillow कवर बन के रेडी हो गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर सा और प्यारा सा बेकार कपड़ों से हमारा pillow कवर बन के रेडी हो गया है। आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करिए फ्रेंड्स। मिलते हैं इसी तरीके के और भी अच्छे अच्छे और नए नए वीडियोस के साथ। Thank you for watching my channel. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड्स अभी तक आपने बेल आइकन को ऑन नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन को ऑन ज़रूर करिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं इसी तरीके के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस के साथ। Thank you for watching my channel. Bye bye, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।